जैसा कि OnePlus ने कुछ विक पहले अपने 8-6 के अंदर दो फ्लेक्सी वे स्मार्टपॉन को लांज किया जो कि OnePlus 8 और 8 Pro और दोनों ही डिवाइस हमें फ्लेक्सी लेवल के अंदर देखने को मिला था लेकिन यहाँ पर OnePlus की उजर OnePlus के आने वाल अपकमी के स्मार्टपॉन जो कि आपक स्मार्टपॉन जो कि मीडेज के अंदर देखने को मिलेगा जिसमें हमें मेडियाटेका डैमेंसेटी का 1000 का एसोसी यूज़ किया जाएगा लेकिन अब जो लिक्स आ रहे हैं उसके एकोर्डिंग यहाँ पर आपको स्नेप डेन का सेवन सेकी फाइप जी का ही एसोसी देखन से आपको कड़िव के तरह सारे देखने को मिलेगे तो वीडियो फिजिट के हैं तो सुरुप檐स के लागन को प्रेक्ष्क्रीजे अघ्र शुरुबタ सALDर यहीं फीनिच्थे लिए और तो में यहां पहुत लैसे इस्क्रीज के और मिले अपको डोलेट्स voluntarily drip को सब्सक्रीज में मिल जाएगा इसके डिस्प्ले के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको 6.4 इंज का और यह डूवल 5G मूट को भी सपोर्ट करता है और इसका मेक्सम क्लोक के स्पीड 2.4 जीगाहट देखनी को मिल जाता है और यह 7 निनोमेटर की टेकलोजी पर वर्क करता है तो यानि कि यहाँ पे आपको इस चिपसेट के साथ काफी टॉप लेवल का पफॉमेंस देखनी को मि बैटरी के बारे में बात करें तो आपको 4000 ms का लिथियम पॉलीमर बैटरी दिया जाएगा जो कि आपको नॉर्मल यूज़ में दो दिन असानी से निकाल देगा साथ ही आपको 30W का सूपर वार्प चार्जिंग का सुपोर्ट मिल जाता है और आपको चार्जिंग के लिए ने फ्रेंट के बारे में बात करें तो आपको फ्रेंट में 16 Megapixel का अक Selfie Camera का सुपोर्ट मिल जाता है और इसके स्टोरिज के बारें बात करें तो यह डिवाइस आपको LPDDR4X RAM को सपोर्ट करेगा और साथ ही आपको UFS 3.0 के स्टोरिज मिल जाएगा और यह डिवाइस आपको टू बेरेंट में लॉंच किया जाएगा जो कि 8GB प्लस 128GB और 8GB प्लस 256GB और साथ ही यह डिवाइस यह डिवाइस आपको IP53 रेटिंग के साथ आएगा यानि कि यह डिवाइस लेस होगा तो यह डिवाइस आपको करीब 25,000 के अंदर देखने को मिल सकता है और यह डिवाइस आपको आफ्टर लॉक्डाउन के बाद काफी जल्दी इंडिया में देखने को मिलेगा अगर यह आपको 25,000 के अंदर देखने को मिला तो रियली काफे सारी यूजर्स अदर स्मार्टफोन को छोड़कर इस डिवाइस को डिवाइस को डिवाइस करेंगे